हेलो एवरिवन फ्रेंट्स वाकम बैक टू मेजिकल हैं फ्रेंट्स आप सब जैसे हूँ होब करती हूँ आप सब ठीक होगे फ्रेंट्स आज हम 3D आवाय बनाने वाले हैं सबसे पहले हमने लिया है 15 x 7 inches का पार्ट इसे की नाप से फॉर्म और लिया है नौन इससे आपको क्विल्ट करके रेडी कर लेना है कुछ इस तरीके से अगर किसी को क्विल्ट करना अच्छे से नहीं आता तो आप यहां सीख सकते हैं कि पहले हमें पूरा जोड नहीं लेना ह ऐसे सीदी सीदी लाइने करके जोड़ना है फिर हम यहां जिप को अटेज करेंगे उसके बाद आप यहां टॉप स्टीच कर लीजिए टॉप स्टीच करने के बाद आप देखिए एक वेल्गरो लीजिए जिसका नाम है 1.5 inches अब इससे हमने खोल दिया है एक को यहां अटे पर फोल्ड किया है मैं वो बता दू 5 inches पर हमने फोल्ड किया है अब उपर से हमें ऐसे फोल्ड करना है देखिए उसके बाद आपको यह जो लाइन है वहां पर वेल्गरो अटेज करना है ऐसे अब हम वेल्गरो के ऊपर एक सिलाई लगा देंगे ताकि वो अटेज हो जाए और जहां हमने जिप लगाई है उसके बैक साइड में हमें यह नोन वन का पार्ट लगाना है 7.5 बाई 5 inches का है यह देखिए जिप का जो पार्ट है वो बैक साइड में आप लगा दीजिए नोन वन का पार्ट जिप के नीचे और इस तरीके से पूरे राउन में स्टीच करे वोप करती हूँ फ्रेंड आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा अगर समझ ना है तो आप कमेंट कर सकते हो अब हम इस पार्ट को ऐसे फॉल्ड करेंगे सेंटर से और ऐसे देंगे राउन से यहाँ फ्रेंड आप ध्यान दीजिएगा अगर आपको राउन से नहीं देना त स्टेज करने के बाद अब हम यहां चौक से फॉल्ड करके मार्क करेंगे और वेलग्रो हमारा जहां पर आ रहा है वहां पर हम वेलग्रो को अठेज कर लेंगे तो यह जो हमारी छूटी सी क्लच बैक है बटुआ है वो सबको बहुत पसंद आता है यहां पे क्रोस में कट की हुई हमने ली है पाइपिन जिसे हम उल्टी साइड से लगाना स्टार्ट करेंगे कुछ इस तरीके से फिर उपर की साइड ऐसे फॉल्ड करते हुए आपको टॉफ स्टीच करना है यहां पे हमारा टॉफ स्टीच हो चुका है एक क्यूट सा हमारा क्लच बटुआ बनकर रेडी हो गया है तो यह जो डीजाइन है वह जादा तर बड़ी उमर की जो मैला होती है वो यूस करती है हम जैसे जो छोटी उमर की होती है वह इसमें मतलब ATM कार्ड है, पान कार्ड है वह सब रख सकती है और पैसे वगेरा रखके आप अपनी बैग में भी सेट कर सकती है अब यह जो हम बैग के लिए будете कर लिया हे और इसे हमने ऐसे फॉल्ड कर लिया देखे कहां से हमने फॉल्ड किया है तो यहां फॉर इंचिस पर हमने फॉल्ड किया है और 6 इंचिस पर हमने एक लाहिन की है जहां से हम कट करेंगे कुछ इस तरीके से तो ये जो हमारा पार्ट है 4 बाई 6 इंचिस का हो जाएगा जिसे हम सैंटर से कट कर लेंगे और ऐसे रांट से देंगे अब दूसरा पार्ट जो है इसी के नाप से आपको कट करने है अब हम यहां 2 इंचिस पर मार्किंग करेंगे दोनों सैट से और 12 बाई 2 इंचिस का बॉर्डर लेंगे जिसे हम नीचे की और अटेज करेंगे ऐसे यहां से लेके यहां तक और फिर हम 9 बाई 5 इंचिस के 3 पार्ट लेंगे और यह 9 बाई के पार्ट है जहां आप कपड़े का पार्ट भी ले सकते हैं और फिर जिप लेंगे जिप को आप सेंटर में अटेज कीजिए उसके बाद दूसरी जिप अटेज करें पर फिर सेंटर में एक श्ट्रिप लें जिसका नाफ है 8 बाई 1.5 इंचिस परलब हमारी जिप भी 8 इंचिस की है अगर आपको त्यान नहीं है तो त्यान दीजेगा हमारी जो जिप है वो 8 इंचिस की है दूसरी साइड हम स्ट्रिप को फॉल्ड करके स्टीज कर लेंगे और फ्रेंज कहीं बार मुझे कमेंट आती है सॉट्स में कि इसका फुल वीडियो चाहिए तो जो भी मैंने वीडियो सॉट्स अपलोड किया है उसके तीचे फुल वीडियो की लिंक दी हुई है वहां टच करें और यहां पर दोनों साइड्स हम नौन वन के पार्ट करने हैं ऐसे ही आपको सामने की साइड पर रेडि करना है अब हम इसे के साथ हम 11 इंच इस की दोरी को जोड़ेंगे ऐसे फॉल्ड करके यहां सेंटर में दोरी को फॉल्ड करके जोड़ लेंगे फिर यह जो बॉर्डर है उसके साथ ऐसे जोड़ना है फिर यहां से आपको स्टीच करना स्टार्ट करना है यहां तक आना है यहां पर बॉर्डर और जिप वाला पार्ट जोड़े उच इस तरीके से पकड़ते हुए हमने दोनों साथ से पहले क्यों नहीं जोड़ा तो उसका वज़ा यह थी कि अगर हमारा बॉर्डर आगे पीचे होता है तो हम कट कर सकते ही अब यह जो पार्ट है उसे भी हम पैक क अब लेजिए कोर्णर से इसे पकड़िए दूसरा पार्ट वहीं से स्टार्ट करें जोड़ना आज का वीडियो यूस्पुल लगे तो प्लीस फ्रेंस लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा चैनल पे नए होतो और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना अच्छा लगा है तो प्लीस लाइक कर दिजेगा अच्छा नहीं लगा है तो आप दिस लाइक पे कर सकते हैं अब हमने इसे पूरे दोनों फ्रांट और बैक दोनों पार्ट जोड़ ले यहाँ से जिप को ओपन कीजिए और सीधा करें और इसे कीजिए यहां से पैग देखेजिए जो नीचे का नौन नौन का पाट है उसे हम खुला है इसलिए रखते हैं कि हमारे जो बैग है बनकर सीधी कर सकें तो यह बटवा भी क्यूट लग रहा है न सिंपल है छोटा सा है और बहुत सारी चीजे आप इसके अंदर सैट कर सकने हैं है न तो उसके बाद अब हम लास्ट डियावाई की और बढ़ेंगी 5.5 x 5 इंचिस की पार्ट है यह बलाउच पी इसका बचा हुआ पार्ट है अगर आप लाउच सिल्वाने चाहते हैं तो ऐसे तुकड़े बच जाते हैं अब हमने दो पार्ट को कुल्ट करके रे तो पार्ट भी हमने स्टीच किया तॉप स्टीच किया अब यह जो जिप है उसमें रनर डाले फिर यह जो हमारा स्क्वेर था रेक्टेंगल था उसी के नाप से नॉनमन कट करके बैक साइड में जोड ले और एक्स्टा जो भी है वह कुट करने के बाद यहां एक जिप ऐसे टॉप स्टीच करने के बाद दूसरा पार्ट यहां अटेज करें फिर रनर डाल दीजिए इसे फॉल्ड कीजिए यहां से लेके यहां तक अटेज करें और फिर एक्स्टा जो भी है उसे कट कर लीजिए ऐसे फिर यहां से आपको जिप को करना है ओपन और सिधा करना है तो यह क्यूट सा हमारा बटवा बनकर रेडी है स्टारी लेडी को इस तरीकी की पर्स बहुत पसंद आते हैं यह हैं हमारे तीन डियाइवाई तो कैसे लगे जरूर बताना और अच्छे लगे हैं तो प्लीस कमेंट में बता दीजीगा और फिर मिलते हैं नेक्स्ट आइडिया में तब तक के लिए बबाए जे बारात